दोस्तों, चाहे आपका टारगेट वेट लॉस हो या फिर मसल्स बिल्ड करना, दोनों के लिए प्रोटीन का इंटेक बहुत ही जरूरी है प्रोटीन सेल्स ब्लॉक को बढ़ाने के साथ ही इंटेक्स एक्ससाइज के दौरान इसके सेवन करने से दुबली मान स्पेशियों को वसा में बदलने में मदद मिलती है जो आपको फिट बनाने में भी मदद करता है जब आहार में प्रोटीन की मात्रा बढ़ाने की बात आती है तो अंडे और पनीर दो ऐसे खादे-पदार्थ होते हैं जो जादतर लोगों की डाइट का प्लान का हिस्सा बनते हैं दोनों पकाने में आसान और लाबकारी पोशक ततों से भरपूर होते हैं जो कई तरह से स्वास्त के लिए फायदेमंद है जबकि शाकाहारियों के लिए पनीर प्रोटीन का एक मात्र श्रोथ है मांसाहारी लोगों के पास हमेशा चुनने के लिए दो विकल्प होते हैं आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वजन घटाने के लिए इनमें से कौन सा बहतर विकल्प है अंडे या पनीर तो चलिए जानते हैं सबसे पहले जानते हैं अंडे के बारे में अंडे पनीर की तुलना में काफी सस्ते होते हैं लेकिन ये प्रोटीन की उच्छ गुनवत्ता वाले स्रोथ होते हैं अंडे में सभी आवश्यक विटामिन और खनीज होते हैं जिनकी शरीर को एक दिन में आवशकता होती है एक पूरे अंडे में 6 ग्राम प्रोटीन और कई अन्य पोशक तत्व होते हैं जो शरीर को सामाने काम काज करने के लिए आवश्यक होते हैं आप तले हुए अंडे, उबले अंडे, अंडा करी या पके हुए अंडे खा सकते हैं उन्हें अपने आहार में शामिल करने के कई तरीके हैं लेकिन उच्च वस्था सामगरी के कारण बहुत से लोगों को जर्दी को त्याग देते हैं और इस तथे से अंजान होते हैं कि पीले हिस्से में पोशक तत्वों की सबसे अधिक मात्रा होती हैं तो दोस्तों अब हम जानते हैं हमारे दूसरे विकल्प पनीर के बारे में पनीर भारत का एक लोगप्रिय डेयरी उद्पाद हैं केल्शियम से भरपूर पनीर को आप अपने सलाद के रूप में शामिल कर सकते हैं सैंड्विच बनाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है या पनीर कड़ी में बदला जा सकता है मठे से दही को अलग करके दूद से त्यार किया गया पनीर विटामिन B12, सिलेनियम, विटामिन D, राइबो फ्लेविन जैसे पोशक तत्वों से भरपूर होता है 40 ग्राम पनीर में 7.54 ग्राम प्रोटीन और करीब 5 ग्राम फैट होता है दोस्तों अब जानते हैं पनीर और अंडे में से बहतर क्या है और आपको क्या खाना चाहिए अंडे और पनीर दोनों ही समान पोशक तत्वों होते हैं ये प्रोटीन के प्रमुक स्रोथ होते हैं क्योंकि इनमें प्रोटीन बनाने के लिए आवश्यक सभी नौ पोशक तत्व होते हैं इसलिए इन्हें उच्च गुनवत्ता वाला प्रोटीन माना जाता है इसके अलावा डेयरी उत्पात और अंडे विटामिन B12 और विटामिन D से भरपूर होते हैं दो पोशक तत्वों जो किसी भी पौधे आधारित खादे उत्पातों में बहुत कम पाए जाते हैं दोनों ही स्वस्थ विकल्प है और उन्हें वैकल्पिक तिनों में आहार में शामिल किया जा सकता है वजन कम करने की कोशिश कर रहे हैं तो शाकाहारियों के लिए पनीर खाना, अंडे खाने जितना ही पायदेमंद हो सकता है उन्हें अपने प्रोटीन और पोशक तत्वों के सेवन के बारे में चिंता करनी की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है सोया उत्पादो, दाल, नट्स को आहार में शामिल करने से अधिक से अधिक पोशक तत्वों आप प्राप्त कर सकते हैं धन्यवाद दोस्तों कैसा लगा हमें आरब वीडियो बताए हमें कमेंट सेक्शन में वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करे, शेर करे, सब्सक्राइब करे हमारे चैनल को धन्यवाद